मन्य दग्जी देश की 75 वर्षों की संसदिय यात्रा उसका एक बात पुना स्मरण करने के लिए और नए सदन में जाने से पहले उन प्रेरक प्रलोग को इतिहास की महत्वकों घड़ी को स्मरण करते हुए आगे बढ़ने का ये अउसर है हम सब इस अइतिहासिक भवन से बिदा ले रहे हैं आज आदे के पहले ये सदन इम्पीरियल डेजिस्लेटिव काउंसिल का स्थान हुआ करता था आज हदि के बाद ये संसद भवन के रूप में उसको पहचान मिली है ये सही है इस इमारत के निर्मार करने का निर्णा है विदेशी सासकों का था लेकिन ये बात हम न कभी भूल सकते हैं और हम गर्व से कह सकते हैं कि इस भवन के निर्मार में पसीना मेरे देशवाच्यों का लगा था परिश्रम मेरे देश वाच्यों का लगा था और पैसे भी मेरे देश के लोगों की इस 75 वर्ष की हमारी यात्रा ने अनेक लोक्तांत्रिक परंपराओं और प्रक्रियाओं का उत्तम से उत्तब स्रजन किया है अरी सदन में रहे हुए सब ने उसमें सक्रियता से योगदान भी दिया है और साक्षी भाव से उसको देखा भी है हम भले नए भवन में जाएंगे लेकिन पुराना भवन भी ये भवन भी आने वाली पीडियों को हमेशा हमेशा प्रेरना देता रहे है ये भारत के लोगतंत्र की स्वर्णिम यात्रा का एक महत्वकुन अध्या है जो सारी दुनिया को भारत की रगों में लोगतंत्र का सामर्त कैसे है इसका परीचित कराने का काम इस इमारत से होता रहे अधरिने दिख जी अमरत काल की प्रथम प्रभा का प्रकाश राष्ट में एक नया विश्वास नया आत्म विश्वास नया उमंग नये सपने नये संकल्प और राष्ट का नया सामर्त उसे भर रहा है चारों तरप आज भारत वासियों की उपलब्दी की चर्चा हो रहे हैं और गवरों के साथ हो रहे हैं यह हमारे 75 साल के संसद्य इतिहास का एक सामुहिक प्रयास का पर्राम है जिसके कारण विश्व में आज वो गुण सुनाई दे रही है आज देख जी चंद्रयान तीन की सफलता है नसिल भारत पूरा देश अभिभूत है और इसमें भारत के सामर्थ का एक नया रूप जो आदुनित्ता से जुड़ा है जो विज्ञान से जुड़ा है जो टक्नोलोजी से जुड़ा है जो हमारे वैज्ञानिकों के सामर्थ से जुड़ा है जो एक सो चालीस करोर देश वाचों के संकल्प की शक्ति से जुड़ा हुआ है वो देश और दुनिया पर एक नया प्रभाव प्यादा करने वाला है यह सदन और इस सदन के माध्यम से मैं फिर एक बार देश के विज्ञानिकों और उनके साथियों को कोटी कोटी बधाईया देता हूँ उनका अभिनंदन करता हूँ आदेन अद्धिक जी कर दो दो कर दो कर दो कर दो